Hi friends, I hope आप सब अच्छे से होंगे। आज की वीडियो में हम इम्पॉर्टेंट बजट रिलेटेड टर्म्स पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम डिमांड फॉर ग्रांट्स पढ़ेंगे, क्योंकि बहुत बार जो ये डिमांड फॉर ग्रांट्स है ये रिपीट हो जाएगा डेफिनेशंस में, तो तो उन डेफिनेशंस को समझने में आपको बहुत आसानी होगी। तो डिमांड फॉर ग्रांट्स क्या होता है? देखिए देखिए जो भी एस्टिमेट्स ऑफ एक्सपेंडिचर होता है किसी भी डिपार्टमेंट का, यानी जो भी पैसा खर्च होने वाला है आगे आने वाले साल में डिपार्टमेंट को, तो हर कोई डिपार्टमेंट फाइनेंस डिपार्टमेंट को बोलता है कि हमें भाई इतने पैसे चाहिए, यानी हमारी इतनी डिमांड है। तो फाइनेंस डिपार्टमेंट क्या करता है, हर किसी डिपार्टमेंट की डिमांड्स को कलेक्ट करके फिर लेजिस्लेटिव असेंबली में इसको रिप्रेजेंट करता है। और लेजिस्लेटिव असेंबली में फिर फिर आगे चल के जो कंसर्न मिनिस्टर होता है डिपार्टमेंट का, वो इनको आगे अपनी डिमांड्स को रखता है और उसके बाद इन पे वोटिंग हो जाती है। तो इसी को हम डिमांड फॉर ग्रांट्स कहते हैं। यानी जब ये अप्रूव हो जाती है तो in the form of grants approve होती है और फाइनली जो है ये पास हो जाती है लेजिस्लेटिव असेंबली में। तो इन्हीं को हम डिमांड फॉर ग्रांट्स कहते हैं। डिमांड फॉर ग्रांट्स में क्या क्या होता है? इसमें होता है वोटेड एक्सपेंडिचर, यानी ऐसे एक्सपेंडिचर्स जिन पे वोटिंग होती है, और होता है चार्जेड एक्सपेंडिचर, यानी ऐसे एक्सपेंडिचर्स जिन जिन पे वोटिंग नहीं होती है, they are charged on the consolidated fund of India. वो हम आगे चल के पढ़ेंगे भी इंशाल्लाह। तो ये तो हो गया डिमांड फॉर ग्रांट्स। अब है अप्रोप्रिएशन। अप्रोप्रिएशन क्या होता है? देखिए, जो भी डिमांड फॉर ग्रांट्स अप्रूव हो जाती है लेजिस्लेटिव असेंबली में, यानी सिंपल टर्म्स में हम कह सकते हैं जो भी पैसा अप्रूव हो जाता है लेजिस्लेटिव असेंबली में, ताकि वो फिर आगे चल के डिपार्टमेंट्स को दिया जाता है खर्च करने के लिए, इसी को बोलते हैं हम अप्रोप्रिएशन। उसके बाद है अप्रोप्रिएशन बिल। देखिए, ये जो डिमांड फॉर ग्रांट्स होती हैं इन पे थारोली डिस्कस होता है। जो डिपार्टमेंटल रिलेटेड स्टैंडिंग कमिटीज़ होती है वो थारोली जो है एस्टिमेट्स ऑफ एक्सपेंडिचर जो हर किसी डिपार्टमेंट का है उनको थारोली एनालाइज करते हैं, स्क्रूटनाइज करते हैं और फिर फाइनेंस डिपार्टमेंट को रिकनसाइल करता है इन डिमांड्स को और फिर इंट्रोड्यूस करता है लेजिस्लेटिव असेंबली में एज ए बिल, जो कि मनी बिल होती है, या इसको हम अप्रोप्रिएशन बिल भी बोलते हैं। तो इसमें क्या क्या होता है, grant so made by the assembly, और क्या होता है expenditure charged on the consolidated fund of the state, या यूटी बोलिए अब।
उसके बाद है अप्रोप्रिएशन एक्ट। जब ये बिल पास होती है, ये जो अप्रोप्रिएशन बिल होती है, उसके बाद ये जाती है ऑनरेबल गवर्नर को या लेफ्टिनेंट गवर्नर को फॉर his accent. और जब वो अपनी मंजूरी देता है इस बिल को, तो ये जो बिल है ये एक्ट बन जाती है और ये गवर्नमेंट को अथराइज करती है कि हाँ अब आप एक्सपेंडिचर कर सकते हैं from the consolidated fund, whether it is voted expenditure और चार्जेड एक्सपेंडिचर। अप्रोप्रिएशन अकाउंट, देखिए जो अप्रोप्रिएशन अकाउंट है ये सिंपली मान लीजिए आप ये हिसाब किताब है पूरे साल का, और ये पास्ट बजट एक्सरसाइज है, यानी जब फाइनेंशियल ईयर क्लोज होता है उसके बाद जो है अप्रोप्रिएशन अकाउंट्स जो है यानी हिसाब किताब जो है ये किया जाता है जो भी बजट ईयर में खर्च हुआ हो डिपार्टमेंट से। इसको कौन प्रिपेयर करता है? इसको इसको कैग प्रिपेयर करता है, यानी controller and auditor general of India with the help of state AGs. जो स्टेट के अकाउंटेंट जनरल होते हैं उनकी मदद से इसको प्रिपेयर किया जाता है। तो ये क्या शो करता है? ये शो करता है, ये जो अप्रोप्रिएशन अकाउंट होता है ये शो करता है कि कितना मनी जो है, कितना पैसा जो है एलोकेट किया गया था फॉर स्पेसिफिक पर्पसेस, या डिपार्टमेंट्स को कितना पैसा दिया गया था और उन्होंने कितना जो मनी है ये स्पेंड किया है। और ये ये भी दिखाता है जो अप्रोप्रिएशन अकाउंट्स होता है फंड डिविएशन तो नहीं है, और ये चेक भी करता है कहीं पे रीअप्रोप्रिएशन तो नहीं हुई है। और फाइनली जो है जो कैग है वो अपने कमेंट्स इस पे पास ऑन करता है, जिसको हम ऑडिट रिपोर्ट्स भी बोल सकते हैं। और as per article 151 sub clause two of Indian constitution जो कैग है वो सबमिट करता है इन अप्रोप्रिएशन अकाउंट्स को और ऑडिट रिपोर्ट्स को, जो वो ऑडिट रिपोर्ट देता है प्रेसिडेंट को या in case of UT governor को या लेफ्टिनेंट गवर्नर को, who then presents them in the legislature. फिर है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होता है? It is the statement of receipts and expenditure of the government for a particular year, जिसको हम बजट भी कहते हैं। फिर है बजट कैलेंडर। तो बजट कैलेंडर क्या होता है? It is a fixed by the government for preparation of budget and it is completion up to the state of passing the appropriation bill. फिर है बजट एस्टिमेट्स। बजट एस्टिमेट क्या होता है? These are detailed estimates of receipts and expenditure for a budget year. उसके बाद बजट नोट ये हमने पढ़ा है, डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर सकते हैं। फिर है चार्जेड एक्सपेंडिचर। देखिए हमने अभी पढ़ा डिमांड ऑफ ग्रांट्स में चार्जेड एक्सपेंडिचर क्या होता है, यानी ऐसा एक्सपेंडिचर जिस पे वोटिंग नहीं होती है, it is charged on the consolidated fund of the UT and does not require any vote.
तो इसमें आप एग्जाम्पल क्या दे सकते हैं? इसमें एग्जाम्पल है pay allowances and other expenses of office of lieutenant governor, pay allowances and other expense of office of जजेस ऑफ हाई कोर्ट, इसी तरह speaker, deputy speaker of legislative assembly, pay allowances and other expenses of any commission constituted by the government of for any purpose, या expenditure incurred by the lieutenant governor in discharging his special responsibility, या repayment of loans, advances and their interests, या सिंकिंग फंड हो गया। और ये जो चार्जेड एक्सपेंडिचर होता है इसको खाली डिस्कस किया जा सकता है, लेकिन वोटिंग इस पे नहीं होती है। फिर है वोटेड एक्सपेंडिचर, ऐसा एक्सपेंडिचर जिस पे वोटिंग होती है तो इसको हम वोटेड एक्सपेंडिचर बोलते हैं। जैसे हमारी सैलरी ले लीजिए आप, ये वोटेड एक्सपेंडिचर है। फिर है डिपार्टमेंटल एस्टिमेट्स। डिपार्टमेंटल एस्टिमेट्स क्या होते हैं? These are estimates of receipts and capital of the department submitted to the government by budget controlling officer और HOD in respect of financial. यानी ये एस्टिमेट्स होते हैं रिसीट्स एंड कैपिटल के, जो कि डिपार्टमेंट सबमिट करता है गवर्नमेंट को थ्रू बजट कंट्रोलिंग ऑफिसर या एचओडी।